दोस्तों स्वागत आपके अपने चनल सिविल साइट विसिट में दोस्तों आज का जो टोपिक आएक सीरीस स्टार्ट करने वाले हम लोग सीविल इंज़िनिंंग बेसििक नॉलेज as a internship लेके चलो जो basic knowledge होता है site पे जो आपको चाहिए site पे मतलब practical knowledge वो चीजें मैं आज से series start कर रहा हूँ daily आपको practical knowledge मिलेगा theoretical way से और possible होगा तो मैं आपको field पे भी ले जाऊँगा आपको live sessions भी दिखाऊँगा तो उसमें हम सीखेंगे basic चीजे जो आपको interviews में भी काम आएंगी और आपको side work में भी काम आएंगी तो सबसे पहले question से ही हम start करते है basic question है सबसे simple question कि why we provide distribution war जो distribution war होते हैं हम क्यों provide करते हैं देखो सबसे पहले basic समझना इसका मैं थोड़ा two way का भी clear कर देता हूं इसी के बीच जो हमारा अगर में इसको पकड़ के चलूँ यह 2 meter है हमारा यह spawn यह spawn है हमारा 6 meter ठीक है तो इसमें क्या है जब भी main bar जो डलेगा आपका वो छोटी side में डलेगा यह आगया main bar पहले main bar डलता है यह side पे confusion होगी जाकि आपको क्योंकि जब भी आप steel bar बंदवाओगे side पे तो सबसे पहले आपका छोटा बार डलेगा उसके उपर आएगा हमारा distribution bar और distribution का बार ऐसे तो बहुत महते हैं लेकिन आपको interview बगर में पूछे कोई तो main आपको answer क्या दिन है बोलना कि जो मतलब एक जो main bar है उसको position में रखने के लिए हम क्या करते है distribution bar डालते है इसी में अगर मैं two way का concept आपको clear करूं तो उसमें क्या two way slab क्या हो गया तो two way slab में दुनों आपको main bar होते हैं मतलब जो ऐसे तो डालना हमको same ही है अगर मैं इसी को पकड़ूं यह आगया हमारा main bar यह main bar और distribution bar भी उसमें main bar ही कहलाता है क्योंकि वो भी load distribute करता है ठीक है दोनों main bar होगे और इसमें क्या होता है longer span यह आपको सब को पता होगा आपने classes में इसका design भी किया होगा और ऐसे भी यह सब वीडियो में आपको दिखाये जाता है longer span upon shorter span वो हमारा होना चाहिए less than 2 अगर हम बात करें 6 divided by 2 तो यह हो गया हमारा 3 तो यह क्या हो रहा है one way slab two way slab नहीं बन रहा है तो वैसे ही होता है आपका मतलब two way slab में और क्या चीज आपको देखने को मिलेगी चारो तरफ load distribute होगा मतलब चारो तरफ beam देखने को मिलेंगा आपने काफी pics भी देखी होगी इस चीज की चारो तरफ हमारा load distribute होगा ठीक है यह होगा basic knowledge किसका हमारा one way two way slab अगर नीचे बड़े हम अभी आता है weight of rod per meter length देखो अगर आपने सुना होगा जो यह आती है हमारी 12 meter की rod आती है साइड पे स्टेंडर साइज मोस्टली 12 meter फिर 10-20 mm छोटा बड़ा होता है लेकिन 12 meter की हमें length मिलती है अगर हमें इसका weight निकालना हो जहां पूरा bundle पड़ा हुए हमारा interview में question दे देते हैं यह आपका bundle आगे महाराज कि आपके एक bundle है उसमें हमारा 10 mm का 30 नग पड़े है बताओ इसका weight कितने है जो नग पड़े है 12 meter की length है उनकी बताइए तो इसको निकालना है कैसे आप कैसे बता सकते हो उसको direct interviewer को 10 into 10 हो गया into 12 meter divide by 162.2 into 30 simple यह formula आपको डाला है मतलग क्या formula बना हमारा d square l upon 162.2 d हो गया हमारा जो भी डाया होगा length जितनी होगी multiply कर देने जितनी number आप बाहर होंगे तो इससे आप simple बता सकते हो interviewer को और आपको side पे जब आप इसका वार्वेंडिंग शेडूल करोगे bbs बनाओगे जहां उसकी building करोगे जब तो यह formula आपको काफी ज़्यादा काम आने वाले वहां पर ठीक है next अगर बढ़ते हम l for column minimum rod अगर देखो आपने column देखा होगा ऐसे गर पे भी construction जब करवाते हैं तो जो आपका column का सरी होता है vertical उस के नीचे ऐसे किया होता है ऐसे तो इसको लेना चाहिए development as a development length development length ही होती है encourage length बोल लो तो इसको हम ld लेके चलते हैं लेकिन लेकिन वो अगर design करोगे अच्छे से वैसे है लेकिन आपको minimum यह चीज जो रखनी है वो कितनी रखनी है 300 mm और अगर ऐसे ld के हिसाफ से provide करनी है तो कैसे करनी है 50 d देखना ठीक है 50 into जो भी डाया होगा अगर 16 है तो शायद आप ही multiply कर ले ना आप 800 mm कुछ आता 850 या 800 mm आता है तो 800 कहां से होगा जहां तक आपकी footing होगी मतलब अगर मैं आपको बताओं अच्छे से यह footing आगे मे यहां end तक हमें कितना करना होता है 800 mm 800 mm क्या 50 d जो भी सरी होगा जिस हिसाफ से 20 का होगा तो हजार हमें 1000 करना होता हमें 50 d के हिसाफ से हमें इसको पूरा करना होता बाकि minimum कितना आपको रखना है यह वाला l 300 mm आगे बढ़ते हैं hook length फार stir up जो stir up होती है हमारी यह stir up आगे हमा 90 mm आपकी hook होने चाहिए यह जो hook होती है 90 mm ठीक है next अभी बढ़ते हैं आगे हो एक cantilever beam है उसको हमें anchorage देनी है लगाओ यह हमारा एक beam हो गया cantilever beam आगे एक column आगे हमारा जो इसकी anchorage होगी यह बार की ऐसे बार जाता है मुश्की मारा उसमे cantilever beam हो ठीक है तो यह जो यहां से लेके यहां तक जो anchorage आपको देनी है वो कितनी देनी है आपको 69d मतलब यहां से यहां length कितनी होने 69d अगर हम 10 mm का बार यूज कर रहे है cantilever में तो ऐसे 10 mm का करते नहीं है तो 690 mm आपको करनी है मतलब यहां से लेके यहां तक कितना होना चाहिए 690 mm बार होना चाहिए यह हो गया अगर by chance इदर से इदर तक हो गया 300 mm फिर हमारा आगे कितना होना चाहिए 390 mm यहां से यहां तक मतलब यह चीज़ आपको ध्यान देनी है जब भी cantilever beam हो यह mostly आपको ध्यान देना है कि आपकी जो development length हो जहां उपर के सरीय की बात करें उपर वाला जो आएगा हमारा तो उसकी यहां से यहां आओ गए अगर 200 तो इदर से इदर हो कितनी होना चाहिए यह beam आगिए ठीक है यह stirrup आगिए stirrup की spacing है 1500 mm तो बताइए इसमें कितने stirrup लगेंगे तो कैसे निकालने है यह अगर हमारा चार मेटर का है 4000 4,000 4,000 चार मेटर का है मैं मैं कर लिए डिवाइड वाइड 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 फिफिटी इन यह प्लस वाण ठीक है इसको डालेंगे उसमें beam में तो एक stirrup एड हमेशा करना ही करने आपको क्योंकि नहीं तो practically वह साइट पे जाके कम पड़ जाएगा यही basic detail थी ऐसे आपको daily इससे भी अच्छी चीजी आपको मिलने वाली है यह चीजी आपको हमारे website जो है civilsightvisory.com वहां जाओ वहां आपको यह लेंगे thank you guys अगर channel subscribe किया है तो thank you अगर नहीं किया है तो channel subscribe करो क्योंकि काफी knowledge इस channel से आपको मिलने वाला है thank you guys